आज हम 37C की मार्केट में आये हैं ये हमारे भाइसाब हैं जो ये मुमफली लगाते हैं यहां पर अब ये आपको मुमफली भून के दिखाएंगे इसमें नमक डाला हुआ है और ये नीचे आग जल रही है बड़ी खतर्नाक सी जाग है और ये नमक बिल्कुल गरम हो चुका है अब इसमें ये मुमफली टालेंगे ये डाल दी मुमफली और एक और डाल दी और ये पहले लाल हो गई जैसे ये लाल होती है इसके बाद ये ब्राउन होईगी ब्राउने के बाद ये समझो ये भून चुकी है ये यहां पर काफी टाइम से काफी सालों से मतलब ये हर साल ये देखो ये भून के इन्होंने तयार कर दी हुई है अब ये गरम गरम इसमें थेले में डाल देगें बोरी में और ये ये भी इन्होंने सब नमक नीचे निकल गया है चांद दिया हुआ है और ये इसमें बोरी में भर दिया है ताकि ये गरम रहे ये इनके पास गचक भी होती है और ये हर साल लोडी से लोडी के टाइम तक यहां पर होते हैं और ये मार्किट के पास बैठते हैं ये सामने पार्क देख रहे हैं और ये इदर ये मार्किट है और ये बस्टॉप है बस्टॉप के बिल्कुल साथ में यह यहां पर बैठते हैं ये प्यारी प्यारी इन्होंने गचक भी रखी हुई है मुमें पानी आ रहा है गचक को ल यहां के बुर्णिले और इन बच्चों को फीज़े उपर मंखा चलता है रीचे मुन्ना सौता है सौता है सौता है भूक लगी खाले बेटा मुंफली मुंफली में दाना नहीं हम तुपारे मामा नहीं मामा तो गया दिल्ली आसे लाए दो बिल्ली माम बिली ने मारा पंजा मामा हो गये गंजा है एपी लोडी मुंफली भून रहे है यह पहले पिछले कही शालों से यहां पर यह लगाते हैं अब इन्हों ने यह मुंफली डाली थी कच्ची और वो को इन्हों ने भून दी हुई है और इनको तो आप जानते ही हो यह दोनों आज संड़ है लेकिन आज मौसम बड़ा ठंड़ा हो रहा है मुंफली खाने का मौसम है मुंफली गच्चक वगेरा इनके पास मुंफली भी है गच्चक भी है यह देखो और आज कल को यहां पर यह बड़ा टैंट लगाएंगे और और बहुत सारा इनके बास गच्चक वगेरा काफी ज्यादा होती है तो यहां पर आएं और इनसे मुंफली और गच्चक वगेरा खरीदें और अराम से लोडी मनाएं एपी लोडी